अब बिखे शिद्ध की था जोना दे कानून गल्त नए और इना कानून नूँ वापस लेना चाहीद है जेड़ी जिनना कुछ भी को कहने देशी जदो गल्त सिद्ध कर देशी जिद्धा सरकार उनू इस तरह पर चाहती सी जिमें असी हैं मालग कर दे हो ये के एक कानून जेड़े ने इना नू सरकार बापस लबे और किसानून जारा है और आ ज़िड़ा एगेंट है इस बारे सरकार अपनी स्थेटिश पष्ट करें कि एक कानून नू के में बापस लेख लोगे जिमें कुसी जड़ी मॉडिलेटी कर दे दिख लोगे तियां जदों MSP दी गरंटीदा कानून कार अंबानिया ौदानिया कार्पेट कॉर्पेट कराने को सब कुछ गेने पहुंड जा रही है यह मेरी अपील है सारे अपने तर आहानून वह बहुत ही सहर नाड बहुत ही जिम्मेंबारी नाल बहुत ही ठ्रम सरकार ना ता पहला कदी इमानदार दर सहर दसी ते ना होन रही है जिनियां मीटिंगां होईयां उना विच जो कुछ असी किसान जथे बंदियां वालों किसाना दा पक रख दे रहे ओ हर गलनू त्रोल मोड के लोकां दे समने गल्ट टांगनाल पेश कर दे रहे ते हर मीटिं उन्हों इस तरह परचार दी सी जिम्हें असी हैं मंग कर दे होईये के एक कानून देविच सोदा कीती हैं जान असी बड़े स्पस्ट हैं इस मसले ते पिस सोदा करनारे मसला हल नहीं होंदा क्योंकि जे सोदा सी मानवी लेने हैं तो टेंपरिरी ली सानू लगूगा पर य यसी अपना जड़ा मसला सी हल करा लिया पर असलियत ए अब कानून तर स्टेंड करेगा ना जदो कानून स्टेंड करेगा तो उन्हों किसे बड़े भी सरकार फेर हो देच अमेंडमेंट करके फेर एक्टिवेट कर सकती है इसलिए जदो सरकार दा ए अदकार खेतरी नहीं राज़ा दा विशा है इस करके ओ कानून बना ही नहीं सकती खेती दे उते किंदर सरकार स्टेंड खलाव समदान दी उलंगणा करके उनने कानून बनाए है इस करके असी अना कानूनानों मुड़ों ही रद कर दे रहे हैं और इस इमां कीती है हमेशा ये तिन्नों गानून इना नू सरकार वापस लबे और किसान नू आर्थिक इनसाफ देवे ते हुन कुछ देना तो फिर बड़ी तेजी ना मुदी सरकारे परचार कर रहे इसी हो दे सारे गोदी मीडिया सारे सरकारी मिशिनरी लोकानू गुमरा कर लगी हो इसी कदे जिड़े सी पाड़े दे सजन खड़े करके कहा जा रहा सी विलो जी सारे लोक ता इस ना कानूना देहा कचने असलिए तेया भी सरकार पैरा तो उखड़ चुकी है वो केंदे सी भी किसान गल बात कर ली त्यार नहीं उनने सानू चिठी लिखी पर इसानू दसो कदो तुसी मीटिंग करनी चाओने हो किना मुद्याते करनी चाओने हो असी तो अडिनार उनना मुद्याते गल करनी त्यार है असी उननों कल शामी चिठी लिखके जवाब दे देता पहला ता उनना दी एस गलों सक्त निंदा की थी वह तुसी लोकानू चूट प्रोस के गुम्रा ना करो ए सरकारां को नों एस अमीद नहीं होंदी सरकारां चूटी जेड़ी इन्फरमेशन है ओ लोकां तक पुचाओं दिया नहीं होंदीयां तुसी यह माडा कम कर रहे हो इनू बंद करो दूसरी गला सी गलाबाद करनी त्यारां एजंडा सी पेश देता है ऐसी कि है विजडे तिने कानून तुसी ग कानूनियादकार होए इदे लए की टांक तरीके अपनाओगे की मौडलिटीज होनगी है इदे बारे सानू दस्या जाए इस तरह सी अपना एजंडा सरकार नूँ पेश देता है और अनू एजडेता है बी उनती तरीक नू गयारां बजे सानू जदू सद्दोंगे असी मी स्पी दी गरंटी दा कानून बनाओगे तो एदे ले होन सरकार ने अपना मन बना के दसना है पिसाडे ना लो की उनती तरीक नू मेज दे बैठके गल करन ली त्यार ने के नहीं हाले तक सरकार ने कनफर्म ने की ता तो मैं एक अपने पाईचारे नू बेंती करांगा सरका सरकार दिया एजेंसियां बहुत पबंपार हुई है मैंनों इस गल्दी बहुत खुशी है भी साड़ी जिड़े नौजवान बच्चे ने उनने सारा कंट्रोल एते प्रबंदां दा जिड़ियां लोकानों मुश्कलां हों दी हैं उनने दा सारा कुछ अपने खतांच लेके बड़े बहुत ही वधिया टांगनाल ने बारहे ने एहोर भी अच्छी गल है यो एह खुद मैसूस करने लगे ने पिये साड़ा अंदोलन है एदे बिच शांत में इंदोलन रहेगा तासी जितांगे जे शांती पांग होगी तांदोलन दा नुकसान हो जाएगा सरकार दि अपो अपने टांगनाल किसान किसाना दे इस अंदोलन नू ली तो लौन दी कोशिश कर दिया ने बड़ी खुशी दी गल है पिस साड़े नौजवाना ने उननू फड़ेया केरेया और पुलिस्ते हवाले कीता तो मेरी सारे नू सिनिमर बेंतिया और आला समा होर भी ज्या वारी नू होर एहमियत देनी है और अपने एस अंदोलन नू शांत में ही रखना है कि में चलाओना है ए लंबा चलेगा सुप्रीम कोड़ दे वकील सहबान ओ भी तो अड़े हाक चने मैं आज जो ननना लंबी मीटिंग करके आया बहुत जल्दी सुप्रीम कोड़ दे वकी अपना सारे देश नू अपनी लपेट विच ले लेगा और एदी विलखन ता एह हो रहेगी के अंदोलन शान्त में रहा है शान्त में है अते शान्त में रहेगा तो मेरी सारे नू फेर से निमबर सारे अपने परावां दे ते अपने बच्चें दे चरना चे अपील है इक जिड़े पंजाबों लोकी साड़े साड़ा पाई चारा है इत्ते नू एस अ होन ले यहांदा उन्हों मेरी अपील है तो उन्द बहुत पेंदी है किरपा करके जिन्ने भी यहांदे हो दस वजे तु पहला करां तो ना तुरो जदो तु तु न्द कट जाए उदों आओ तो उन्द हटी ते आओ क्योंकि बहुत सारे हाथ से होन लग पे ने बहुत कीमती जानना जा रही हैं ने सारे नो सिनिमर बेंती है यह ते दास बजे दे चलके शाम तहीं पहुंचो यह वापस भी मुड़ना ताही थे रात कटके आगले दिन फिर दास ग्याराम बच इतिवाद वापस जाओ और मैं उमीदता हूने करांगे वे ओन वाले दिनां बिच कोई पंजाब हर्याने दे परामाने मूं तोड जवाब दिता सरकार दी इस कोजी नियत दा ओपने आप बिच एक मिसाल है पंजाब ते हर्याने दे परामाने जड़ी एच जपी पही है वाई गरू इनू होर निगी करे होर इनू मजबूत करे पुलिटिकल लोग जड़े च बिहार च असाम च तामिलनाडू करनाठक तैलंगाना केरला सारी है स्टेटन दे पूरी सरगर्मी नालन दोलन चल रहे है हर रोज गिंती था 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 अप वो अपने टंगना वरोदी वद रही है संब आवना एप बहुत छेती एह जानन दोलन ने जड़ा एदे विच आम जैरी जीना नू किसे नू इनने बक्षया नहीं जेड़े ओर्डिनेंस ने दिनाल सिर्फ किसाना दा नहीं सुमचे देश दा नुकसान होएगा आम आदमी दा जियोना दुबर हो जाएगा सरकार अंबानिया अडानिया कॉर्परेट कराने कोड़ सब कुछ गैने पहुन ज आ रही है मेरी अपील है सारे अपने प्रावानू भी बहुत ही सहरता नाल बहुत ही जुम्मेवारी नाल भौत ही ठ्रमे नाल यस अंदोलन चलाएए और जिनी देर सरकार गोडे टेक दी नहीं ओधों तक पामेश्चे मिन अंदोलन चले वाइगरू दी मेर है साठे लंगर लेड़े ने बाबे नानक दे वीर रपी इनल चलाए होई लंगर लो ताफ दे रहन और एदे चल दे रहन तुसी सारे नू वाइगरू सुद्बूदी ते समत लड़े बक्षे लड़ाई दे बिचा आपो अपना योगदान पौंदे रहो और एनू पूरन शांत में रखन ल सपा होगे अच्छा ये किसान अंदोलन आज जब से दिल्ली के बाॉर्डर्स पे आया है तो आज ये सारे देश में फैल गया है सरकार की हर चाल नकाम हो रही है पंजाब से शुरू हुआ हर्याना इसके साथ जुड़ा और इसके बाद अब मद परदेश से किसान पल्वल के पास बेटे हैं महराश्च से दोजार किसान पैदल चलके आ गया है राजस्तान के हजारों किसान जैपुर रोर्ड पे आकर उन्होंने मौर्चा संभाल लिया है और यूपी उत्राखंड के किसान पुलिस की जियातियों के बावजूद हजारों की संख्या में यूपी साइड से आके बौर्डर्स पे बैठ गए हैं सारे देश में हलचल मची हुई है किसान अंदोलन में शामल होने के लिए हर स्टेट से बड़ी संक्या में आ रहे हैं और कई स्टेट में तो अपने तोर पे वो एक बड़ा बड़े धरने लगा रहे हैं तो मैं सिर्फ इतना मैं कहना चाहूंगा किसान बाईयों को कि सरकार के जूट के परचार में मत आये सरकार हमेशा जूट बोलती रही है कल हमने सरकार को चिठी लिए है सरकार कहती है किसान मेज पे आने को तैयार नहीं ये सरसर जूट है, कल हमने सरकार का जो रवया था, उसको कंडेम किया है, हमने कहा है, जो हम मीटिंग्स में कहते हैं, आप वो तो दिखाते नहीं, अपनी तरफ से जूट मूट दिखा के किसानों के संदोलन को तारपीडो करने के कोशिश करते हो, इसको हम कता ही टॉलरेट कर करने के लिए तयार है 99 आरीस को गयारा वजे हम अगर सरकार कनफर्म करेगी तो जहां सरकार के वहां हम आएंगे लेकिन हम एजंडा हम ने सेट कर दिया है हमने कहा है के हमारी जो मांग शुरू से रही है हम अमेंडमेंट्स बिल्कुल नहीं चाहते हमारी मांग रही है कि यह تینوں قانون کے اندر سرکار نے غیر سمیدھانک بنائے ہیں ان قانونوں کو واپس لینے کے لیے کیا موڈیلٹیز ہوں گی وہ ڈسکس کرنے کے لیے ہمیں بتایا جائے اور جو ایم ایس پی ہے اس کا رائٹ ٹو ایم ایس پی لیگل رائٹ ٹو ایم ایس پی کے لیے کیا کیا موڈیلٹیز ہوں گی ایسا ہم نے ایجنڈا بھارت سرکار کو بھیج دیا ہے کہ اس پہ جب آپ بلاؤگے हम बातचीत के लिए आएंगे अभी तक सरकार ने कनफर्म नहीं किया नेक्स्ट मीटिंग का लेकिन हमने अपनी तरफ से जो सरकार कहती थी किसान मेज़ पे आने के लिए तैयार नहीं उनको एजंडा भी बेज दिया और उनतीस तारीक का गैरा मज़े का सामय भी दे दिया है अगर सरकार कनफर्म करेगी तो हम मीटिंग में जाएंगे शामल होंगे लेकिन आप सबसे निवेदन है कि जिस तरह से आपने अब तक शान्ती बनाई रखी और मुझे तसलिए है कि सरकार की अजिंसियों के अलग अलग तरीकों के बावजूद आर एसस के अपने इस संदो को बदनाम करने के तरीकों के बावजूद आप सबने तहमल से जिस तरह इस संदोलन को शांत में रखा है अब किसी की ताकत नहीं संदोलन कोई पीछे देकेल सके आपकी जीत यकीनन होगी और मैं उमीद करता हूँ आप सबी मेरी इन बिनंतियों पे अमल करते हुए अपनी अपने जगा पे अपना अपने जिम्मेवारी संभाल लेंगे और सरकार की हर चाल को नाकाम बनाएंगे आखर में जीत किसानुकी होगी धन्यवाद